जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 9 अप्रैल 2022 के धनु राशिफल के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। 9 अप्रैल 2022 शुक्ल पक्ष का शनिवार का दिन होगा। सूर्योदय के समय अष्टमी तिथि होगी, अतिगढ़ योग बनेगा और पुनर्वसु नक्षत्र होगा। सूर्यदेव मीन राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव मिथुन राशि में विराजमान होंगे। आज का राहुकाल का समय सुबह नौ बजकर बारह मिनट से सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य न करें और आज का अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप अपने शुभ अथवा मांगलिक कार्य कर सकते हैं, जो कि आपको शुभ परिणाम देने वाले होंगे। दोस्तों 9 अप्रैल को सर्वार्थसिद्धि योग होगा और सर्वार्थसिद्धि योग में दुर्गाष्टमी का दिन होगा और नवरात्रों में अष्टमी तिथि का विशेष महत्व होता है। और कुछ लोग अष्टमी तिथि को कन्या पूजन के साथ साथ व्रत का पारण करते हैं, जबकि कुछ लोग रामनवमी के दिन कन्या पूजन करके व्रत पारण करते हैं। अष्टमी के दिन मां महागौरी की पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार अष्टमी तिथि के दिन मां दुर्गा की विधि विधान के साथ पूजा करने से सुख, शांति और समृद्धि की प्राप्ति होती है। मां दुर्गा की कृपा से भक्तों को सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। और सर्वार्थसिद्धि योग इस दिन का महत्व और भी बढ़ा देता है। सर्वार्थसिद्धि योग में किए गए कार्य बिना किसी व्यवधान के पूर्ण होते हैं। इस दौरान की गई खरीदारी भी शुभ फलदायी होती है। आज आपके प्रयास सफल होंगे, मान सम्मान मिलेगा, कामकाज, व्यवहार, सौदेबाजी, हर चीज से आपको लाभ ही लाभ मिलेगा, लेकिन हर चीज में आपको ईमानदारी भी रखनी होगी। पुराने दोस्त और रिश्तेदारों से बातचीत होने की संभावना रहेगी। अस्वस्थता संभव है, इसलिए थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। इस दौरान यात्रा पर जाने के योग बनेंगे और यात्रा आपके लिए लाभदायक होगी। पति पत्नी के बीच संबंधों में मधुरता आएगी। कोई भी फैसला करने से पहले अच्छाइयों और कमियों के बारे में जरूर सोच लें। पारिवारिक सदस्यों से मतभेद खत्म होगा और आपसी रिश्ते अच्छे होंगे। आपसी सामंजस्य बना रहेगा। इच्छा शक्ति की कमी आपको भावनात्मक और मानसिक परेशानियों में फंसा सकती है। इस दौरान खर्चों में भी बढ़ोतरी होगी, तो खर्चों पर काबू रखने की कोशिश करें। सिर्फ जरूरी चीजों पर ही खर्च करें। लव पार्टनर के साथ पुराने झगड़े मिटाने के लिए दिन बहुत शुभ हो रहेगा। बच्चों से सौभाग्य प्राप्त होगा। प्रेमी को सम्मान मिल सकता है। लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। नए रिश्तों की शुरुआत हो सकती है। अगर आपका लवर आपसे रूठ गया है तो उसे मनाना आसान होगा और आपसी रिश्ते अच्छे रहेंगे। आपसी रिश्तों में मधुरता रहेगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी।